नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। आज एक खास शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, Sourav Ganguly के भाई मौजूद है हमारे साथ, शुभ्रदीप गांगुली। बहुत बहुत स्वागत है आपका शुभ्रदीप। अ, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यही रहेगा कि जिस तरीके की बंगाल की सियासी उठापटक देखने को मिल रही है, उसके बारे में आपकी क्या राय है?
मेरा राय तो यही है कि इस बार चुनाव बहुत क्लोज कॉन्टेस्ट रहेगा। आ, मेरे को लगता नहीं है कोई क्लियर विनर अभी पिक कर पर करना बहुत डिफ़िकल्ट है। तो मेरे हिसाब से TMC और BJP का 50-50 का चांस है।
हम्म।
परसेंटेज इधर उधर होने से कोई एक ऊपर हो जाएगा।
तो आपको लगता है कि Mamta Banerjee इस बार हार सकती हैं क्योंकि BJP कर रही टक्कर दे रही है?
हाँ, करारी टक्कर है, हार भी सकती है जीत भी सकती है। तो वेरी टाइट कॉन्टेस्ट, जो भी जीतेगा वो मेजॉरिटी के आसपास में ही रहेगा। माने ज़्यादा ये नहीं कि 190 200 का सीट अकरा हो जाएगा, मेरे को लगता नहीं ऐसा होगा।
गांगुली जी, सीधा सवाल सीधा जवाब आपसे लूंगा मैं। आपको लगता है कि इस बार BJP यहाँ पर सत्ता में आ पाएगी?
चांसेस तो है, मैंने बोला कि चांसेस तो है 50-50, बहुत करारा फाइट दोनों में दोनों ही देगा। कोई विनर माने एक बार में बोलना डिफ़िकल्ट है कि BJP 180 190 कर दे या TMC 180 190 मिल जाए, ये डिफ़िकल्ट लग रहा है। बट ये मोटा मोटी एक सौ पाँच पचास एक सौ साठ का सीट का है, जो भी जो भी जो भी मिलेगा उसको ये मिलेगा।
तो आपको ऐसा अ, कहा जा सकता है कि आप खुश हैं Mamta Banerjee के काम से, क्योंकि हम लोगों ने बहुत लोगों की राय ली है, आपकी राय लेना बहुत ज़रूरी है।
देखिए आ, मेरे हिसाब से बंगाल बहुत पीछे चला गया है
Mamta Banerjee के राज में।
Both I won't only blame Mamata Banerjee government, left government is the first pioneer जिस जिसके वजह से कलकत्ता वेस्ट बंगाल इतना पीछे चला गया है। बट Mamta Banerjee भी आके उतना डेवलपमेंट का कुछ आगे कुछ लेके नहीं गए हैं। तो
तो यहाँ के लोग तो ये कह रहे हैं कि Mamta Banerjee ने बहुत काम किया है और sourav ganguly जी तो इतने क्लोज़ हैं उनके, लेकिन उसके बाद भी आपका ये बयान कि मतलब बहुत पीछे चला गया, ऐसा क्यों?
नहीं, बंगाल आप इंडस्ट्री देखो, आप ये देखो, जीडीपी देखो, जो भी आप देखो, बंगाल बहुत पीछे चला गया। एक टाइम पे आ, Bengal industrial capital of India कहा जाता था, अब सब इंडस्ट्री इधर उधर बाहर चला गया, इधर में क्लोज क्लोजर हो जा रहा है। इधर से बैंक का रिसेंटली दो बड़ा बैंक इधर से हेड ऑफिस यहाँ से चला गया लेके क्या बाहर। तो ये सब इश्यूज़ में I I did not find Mamata Banerjee vocal और कोई भी विजन जो जिसमें वो इंडस्ट्री को कैसे लाना चाहिए, क्या लाना, क्या करना चाहिए, जैसे इंडस्ट्री आए, नौकरी आए, इसमें मेरे को लगता है कि Mamata Banerjee has not delivered.
जी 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 जी। मतलब दो शब्दों में Mamta Banerjee ने काम नहीं किया यहाँ पे।
नहीं, काम तो डेफिनेटली किया, मैं ये नहीं कहूँगा उसने काम नहीं किया है, बट uh, मेरे हिसाब से जितना भी दस साल में वो कर सकते थे या करना चाहिए था, उसी हिसाब से मेरे हिसाब से उसने उन्होंने काम नहीं किया है। तो एक्सपेक्टेशन उनके उनके पास से बहुत ज़्यादा था, Mamta Banerjee के पास से। शायद कहीं ना कहीं वो उसने अपीजमेंट पॉलिटिक्स में थोड़ा सा ज़्यादा अपना ध्यान लगा दिया दैन डेवलपमेंट।
तो ये कहा जा सकता है कि इस बार Modi लहर यहाँ देखने को मिलेगी?
लहर में नहीं बोलूँगा, लेकिन फाइट तो बहुत होगा। Fight will be a very very close fight, very close.
Very close fight. और एक आखिरी सवाल मेरा ये रहेगा कि दादा के बारे में ये बोला जा रहा था कि वो इलेक्शन लड़ सकते हैं, चुनाव में आ सकते हैं, लेकिन उनकी अभी तक दूरी बनी हुई है। तो आप उनके भाई हैं, बातचीत घर में भी होती होगी, फ़ोन पे भी होती होगी, तो Mamta Banerjee से कभी कोई बातचीत, क्या कुछ उनकी राय उनके बारे में?
नहीं, उन, उन्होंने तो क्लोज है ही ममता दी से या Amit shah से या गवर्नर से, उनका रिलेशनशिप तो सबसे अच्छा है, लेकिन वो पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहते हैं। वो खेल के मैदान के दुनिया के आदमी है, सो वो वहीं से ही आए, वहीं वहीं पे रहना चाहेंगे, पसंद करेंगे।
तो जिस तरीके से आपने सुना कि sourav ganguly के भाई हमारे संग मौजूद थे, उनका साफ तौर पर कहना है कि जितनी उम्मीद थी उतनी उम्मीद से यहाँ पर Mamta Banerjee ने काम नहीं किया है। ये बहुत ही एक्सक्लूसिव इंटरव्यू उनका हमारे साथ था, लेकिन सबसे बड़ा जो सवाल था वो ये था कि sourav ganguly आने वाले समय में TMC या BJP ज्वाइन करेंगे, तो उन्होंने इस पर फुल स्टॉप लगा दिया है। वो साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि वो एक खेल का मैदान का एक शख्स का है, वहाँ के शख्स है, वो वो खेल के मैदान पर रहना पसंद करते हैं और आने वाले समय में वहीं पर रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।